दिख बैंक्स और एजेंस के थू जब इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें कमिशन भी इन्वाल्ड होता है बट ग्रोपे नो कमिशन जब इन्वेस्ट करना हो तो डाउनलोड ग्रोप दिललन टॉप के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन्स पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें देजभर में लॉकडाउन जारी है केंद्रे और राज सरकार ये आपस में विजार विमर्ष कर रही है इस बीच डिपार्टमेंट फॉर प्रोमोशन ओफ इंडस्ट्री और इंटर्नल श्रेट यानि की डीपी आइएटी ने 11 अप्रेल शनिवार को सरकार को एक प्रस्ताव दिया है डीपी आइएटी सजिफ ग्रूपरसाद महाबादरा ने ग्रिह सजिफ अजे कुमार भल्ला को एक चिट्थी लिखी है इस चिट्थी में कहा गया है कि जरूरी सेवाओं के अलावा उद्योग शेत्रों को भी नियंत्रित तरीके से संचालन की अनुमती दी जाए प्रस्ताव में कहा गया है कि कपड़ा उद्योग, और्टो मुबाइल, स्टील, डिफेंस और इलेक्ट्रोनिक मैनुफाक्ट्रिंग को 20 से 25 प्रदिशत शम्ता के साथ काम करने दिया जाए इसमें ये तै किया जाए कि उचित सुरक्षा और साब्धानियों का पूरी तरहां से पालन हो और क्या कहा गया है चिठी में चिठी में DPIIT सचिफ ने ग्रिह सचिफ से आविशक सेवाओं के साथ कुछ और गतिविधियों को उचित सुरक्षा उपायों के साथ चालू करने का सुझाफ दिया है DPIIT सचिफ ग्रूपरसाथ महापात्रा का मानना है कि आर्तिक गतिविधियों में सुधार और लोगों के हातों में नख दी देने के लिए ये नई गतिविधियां काफी ज्यादा जरूरी है उन्होंने इंडिन एक्स्प्रेस को बताया के हम लोगडाउन के पूरे मकसद को ध्यान में रखते हुए कई शेत्रियों, व्यवपार और उद्योग निकायों के साथ बाचीत कर रहे हैं सुरक्षा और स्वास्त को बनाए रखने के साथ कुछ और शेत्रों को फिर से जीविद करने की जरूरत को ध्यान में रखते हुए हमें लगता है कि कुछ और शेत्रों को खोला जा सकता है हाला कि इस्थानिय प्रशासन ही तै करेगा कि कैसे किया जा सकता है यह राजय सरकारों से बाचीत पे पेम नरेंद्र मोदी ने जान भी जहान भी का जिक्र किया था इसे देखते हुए DPIIT सचिव ग्रूपरसाद ने कहा कि कुछ रिपेरिंग यूनिट खोली जा सकती है जैसे कि मुबाइल है फ्रिज है ओटो मुबाइल है एर कंडिशनर है और टेलिविजन ये जैसे रिपेरिंग यूनिट को खोला जा सकता है इससे जनता को लॉकडाउन मे इन जरूरी सेवाओं का फाइदा मिलेगा और बाजार में नगदी आएगी जो बहुत जरूरी है इस समय इन सेवाओं में बहुत भीट जुटने का भी खत्रा नहीं है कुछी कॉंवर्स कंपनियां भी ये सेवाइं देती हैं इन्हें भी काम करने दिया जा सकता है और क्या मापात्रा ने इस बात पर भी जोड दिया कि ट्रांस्पोर्ट बहानों को चाहे वो किसी भी साइस के हो इन्हें शहरों के भीतर और राजियों को पार करते हुए बिना किसी सवाल के पास किया जाना चाहिए क्या कर रहे हैं विडेश में रहते है और आपकी एलाके तक पहुचा है कोरोना वाइरस का असर, कैसे हैं हालाद, उस देश की सरकार ने उठाये हैं क्या कदम और आप खुद कैसे कर रहे हैं कोरोना वाइरस को डील, अगर सब तक अपनी बात पहुंचाना चाहते हैं, तो बनिये दी ललन टॉप की कोरोना डायरिस का हिस्सा, अपना वीडियो आप में अपना नाम, काम, उम्र और पता बताईए, फिर बताईए अपना अनुभव, अपने अलावाद थोड़े आसपास का महौल भी दिखाईए, चाहे बालकनी से वीडियो बनाईए, या दिखाईए कि कैसा है आपके दफ्तर का सीन, और वीडियो भेजने का पता है,